UP Madarsa एक्ट वैध या अवैध? सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को इस मामले पर बड़ा फैसला सुनाया। सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को पलटते हुए UP Madarsa एक्ट की संवैधानिकता को बरकरार रखते हुए मान्यता दे दी है। इलाहाबाद हाई कोर्ट का वही फैसला जिसमें 22 मार्च को हाई कोर्ट ने UP Madarsa एक्ट को असंवैधानिक करार करते हुए धर्मनिरपेक्षता के सिद्धांत के खिलाफ बताया था। जस्टिस विवेक चौधरी और जस्टिस सुभाष विद्यार्थी की खंडपीठ ने यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार को एक योजना बनाने का भी निर्देश दिया था ताकि वर्तमान में मदरसों में पढ़ रहे छात्रों को औपचारिक शिक्षा प्रणाली में adjust किया जा सके। साथ ही इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने UP मदरसा बोर्ड एक्ट को संविधान के मौलिक ढांचे के खिलाफ बताते हुए सभी छात्रों का दाखिला सामान्य स्कूलों में करवाने का आदेश भी दिया था। इस मामले पर इसी फैसले को बदलने का काम किया है सुप्रीम कोर्ट ने। फैसला बदलते हुए CJI Chandrachud, जस्टिस जेबी पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच ने कहा कि ये सही नहीं था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राज्य सरकार शिक्षा को नियमित करने के लिए कानून बना सकती है। इसमें सिलेबस, छात्रों का स्वास्थ्य जैसे कई पहलू शामिल हैं और मदरसा मजहबी शिक्षा भी देता है, लेकिन उनका मुख्य उद्देश्य शिक्षा ही है। इसीलिए किसी भी छात्र को धार्मिक शिक्षा के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। यानी कि अब Madrasa Act जारी रहेगा और मदरसे चलते रहेंगे और 16,000 मदरसों के स्टूडेंट सरकारी स्कूल नहीं भेजे जाएंगे। हालांकि UP मदरसा एक्ट को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा कि एक्ट में मदरसा बोर्ड को फाजिल कामिल यानी कि यूजी और पीजी जैसी डिग्री देने का अधिकार दिया गया है, जो यूजीसी एक्ट के खिलाफ है। इसे हटा देना चाहिए, यानी कि डिग्री देना असंवैधानिक है। बता दें कि इसके लिए यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हलफनामे में कहा था कि UP मदरसा बोर्ड के जरिए दी जाने वाली कामिल और फाजिल डिग्री ना यूनिवर्सिटी की डिग्री के बराबर है और ना ही बोर्ड की ओर से पढ़ाई जाने वाले पाठ्यक्रमों के बराबर है। इतने सब के बाद अब थोड़ा सा इस एक्ट का और इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले का बैकग्राउंड जान लेते हैं। सन 2004 में Madrasa Act लागू किया गया, जिसका मोटिव मदरसा शिक्षा को व्यवस्थित करना था। ये समय मुलायम सरकार का था। इसके खिलाफ कई याचिकाएं दर्ज की गई। इन सबको मर्ज करके 22 मार्च 2024 को इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने छियासी पेज का फैसला दिया। उस फैसले में कोर्ट ने इसे असंवैधानिक घोषित कर दिया। साथ ही यूपी सरकार को स्कीम बनाकर मदरसों के बच्चों को सरकारी स्कूल में भेजने को भी कहा। कोर्ट ने बोला कि धर्म के आधार पर बच्चों को अलग-अलग प्रकार की शिक्षा मुहैया नहीं कराई जा सकती। अगर ऐसा किया जाता है तो ये धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन होगा। इसी फैसले के खिलाफ मदरसा अजीजिया इजाजतुल उलूम के मैनेजर अंजुम कादरी ने सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर की।
5 अप्रैल को इस पर पहली बार सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई की और इस फैसले पर रोक लगा दी और अब 5 नवंबर को इस फैसले को बदलकर सुप्रीम कोर्ट ने एक्ट की संवैधानिकता को बरकरार रखने का फैसला दिया है। इस फैसले पर आपका क्या सोचना है, आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।